Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ रेस्टोरेंट जैसे dal tadka और jira rice की रेसिपीज। पहले jira rice बनाने के लिए हमने 2 कप्स बासमती rice को 2 to 3 times पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि उसके अंदर से स्टार्च निकल जाए और उसे 30 मिनट्स के लिए भिगो के रखेंगे। जब तक rice भीगते रहे हमने dal tadka की तैयारी शुरू कर देंगे। Dal tadka और dal fry बनाने के लिए अड़हर दाल 50 ग्राम, मसूर दाल 50 ग्राम, मूंग दाल 50 ग्राम लेके उसे अच्छे से धो लेंगे। धोए हुए दाल को प्रेशर कुकर में दे देंगे। यहाँ पे टोटल दाल हो रहा है 50-50 करके 150 ग्राम और 150 ग्राम दाल के लिए हमने लेंगे 1 लीटर पानी। अभी इसमें थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर और 1 स्पून ऑयल दे देंगे। पानी देने के बाद प्रेशर कुकर को हाई फ्लेम में रखेंगे। जब उबलना स्टार्ट हो जाए तब प्रेशर कुकर को ढक्कन देके 4 सीटी होने के लिए वेट करेंगे। देखिए दाल पूरा गल चुका है। अब हम दाल को तड़का लगाएंगे। दाल को तड़का लगाने के लिए फ्राइंग पैन को प्रीहीट करके 2 स्पून ऑयल और 1 स्पून घी देंगे। अब इसमें 2 स्पून क्यूमिन सीड्स यानी जीरा देंगे और सीड्स को उबालने के बाद अब इसमें थोड़ा सा हींग दे देंगे। हींग से बहुत अच्छी सी खुशबू आते हैं। 2 बारीक कटी हुई प्याज दे देंगे और पूरे अच्छे से मिला लेंगे। प्याज के बादामी रंग होने के बाद इसमें बारीक कटी हुई जिंजर यानी अदरक और लहसुन दे देंगे।
थोड़ी देर बाद इसमें रेड चिली ऐड करेंगे। यहाँ पे हमने 6 रेड चिली लिया है।
अब इसमें कसूरी मेथी 2 स्पून्स ऐड करेंगे।
पूरे मिक्सचर अच्छे से ब्राउन होने के बाद इसमें से थोड़ा सा मिक्सचर हमने उठा के रखेंगे लास्ट में दाल को गार्निश करने के लिए। आप इसमें 2 बारीक कटी हुई टमाटर ऐड करेंगे और अच्छे से टमाटर का गलने के लिए वेट करेंगे। जब टमाटर पूरी तरह से गल जाए तब हम इसमें दाल को ऐड करेंगे। इसमें 1 स्पून सॉल्ट ऐड करके अच्छे से उबाल लेंगे। लीजिए, रेडी हो गया हमारा dal tadka और dal fry. अब इसको सर्व करेंगे। यहाँ पे हमने एक टुकड़ा बाटा लिए हुए हैं और जो गार्निश करने के लिए जो उठा के रखे थे अनियन और मिक्सचर का फ्राई, उसको दे के थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स यहाँ पे दे रहे हैं। देखिए, है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट के जैसा dal tadka और dal fry. अब jira rice बनाने के लिए फ्राइंग पैन को प्री हीट करके 2 स्पून ऑयल, 1 स्पून घी देके इसमें थोड़ा मसाला ऐड करेंगे। हमने लिया है 2 bay leaves, 2 spoon cumin seeds, 2 इलायची, 2-3 दालचीनी के pieces, 4 cloves, 5 pieces green chillies. मसाले को अच्छे से भून लेंगे। थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें जो rice भिगोया हुआ था उसको ऐड कर देंगे। rice को अच्छे से फ्राई करने के बाद जब इसमें से सारे मॉइस्चर सूख जाए तब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हमने लिया है 2 कप rice, इसके लिए हमने यहाँ पे 4 कप पानी दे देंगे, मतलब जितना rice उससे डबल पानी।
दे के पूरा कवर कर देंगे। 15 मिनट्स बाद चेक करेंगे कि राइस गला है कि नहीं। थोड़ा सा अभी भी कच्चा है और पानी भी थोड़ा सा अभी इसमें है, तो फिर से 5 मिनट्स के लिए इसको ढक के पका लेंगे। देखिए वो थोड़ा सा मॉइस्चर अभी है और राइस बिल्कुल रेडी है। इसको गैस के फ्लेम को ऑफ करके 15 मिनट के लिए इसको ऐसे ही स्टैंड रख देंगे दम के लिए। 15 मिनट बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा सर्व करने के लिए। देखिए कितना सुंदर से राइस बन गया है। So friends, if you like my recipe then please like and subscribe my channel. आपके साथ की हमें बहुत ज़रूरत है। तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे वेल। फिर मिलेंगे एक नए recipe के साथ। Bye bye.